नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो रहेगा Neuralink नेटवर्क की जो official update जो आई है 19 तारीख को, तो इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो इनका कहना ये है कि we want you to update on the recent vote and our actions after the its aftermath. मतलब जो Voting प्रोसेस हो गया था कि कुछ लोग चाहते थे कि लिस्टिंग हो जाए, कुछ लोग चाहते थे कि लिस्टिंग ना हो, तो उसके बीच में कंपनी ने जो है वो वोट सिस्टम किया था और उस वोट सिस्टम में जो रिजल्ट्स आए थे वो रिजल्ट्स, अ, यहाँ पर डिक्लेयर किए गए हैं। Whilst the voting process technically went smoothly without any glitches, we have unfortunately seen some of the worst aspects of the crypto communities. A few users exploited a bug in the previous Zhaka network, acquiring millions of tokens unfairly. These users were then used their ill-gotten tokens to swing the vote in that direction that would have severely hammered, harmed our community. कुछ लोगों को, आप सभी लोगों को पता है कि, अ, Zhaka का टेक्निकल बग की वजह से उनको लाखों करोड़ों टोकन्स उनके अकाउंट के अंदर चले गए थे और उन्होंने एक्वायर कर लिए थे गलत तरीके से। तो उन टोकन्स को जब वो Neuralink के अंदर कन्वर्ट हो गए थे, उन टोकन्स को उन्होंने Voting के लिए इस्तेमाल किया था और उस Voting का नतीजा जो है वो जो है वो कंपनी के अगेंस्ट में या, अ, लिस्टिंग के फेवर के अंदर उन्होंने घुमाने का प्रयास किया था। जब वो fraud tokens निकाले गए थे, ये जो रिजल्ट्स आप देख रहे हैं, fraud टोकन जब जो निकाले गए थे तब निक-, अ, I mean जब रिजल्ट्स निकले थे तब, अ, ए मतलब लिस्टिंग के लिए, अ, फेवरेबल जो थे वो 38,301 वोट्स थे और बी में जो थे 35,590 वोट्स थे। लेकिन जब fraud टोकन्स निकाले गए तब एक्चुअल में रिजल्ट्स ये था कि साढ़े सात हज़ार मतलब सात हज़ार पाँच सौ चवालीस वोट्स जो Voting, अ, किए थे वो लिस्टिंग के फेवर में थे और 35,590 जो है वो, अ, नॉन, अ, लिस्टिंग ना करने की रिक्वेस्ट कर रहे थे। तो फाइनली, अ, कंपनी ने डिसाइड किया कि हम कुछ, अ, आगे जो प्रक्रिया रहेगी उसके बारे में उन्होंने डिस्कस किया। सस्पेंडिंग द लिस्टिंग प्रोसेस, जो लिस्टिंग प्रोसेस अभी हम लोग काम कर रहे थे, कंपनी जो काम कर रही थी कि 10 दिन के अंदर हम लोग इस, इस लिस्ट में, अ, करने वाले थे, और जिसका खामियाजा ये होता था कि अगर अब टोकन हमारा लिस्ट होता था, प्री मेच्योर टोकन लिस्ट हो जाता, तो जिसका अब का जो, जो रेट है वो रेट तुरंत से गिर जाता था। So we are suspending the listing process until we implement one of the three ongoing processes. We aim to bring a real utility to the network before listing a utility token, ensuring we protect everyone's investment. Company का ये कहना है कि सभी लोगों की जो इन्वेस्टमेंट है उसको हम लोग बिल्कुल प्रोटेक्ट करना चाहिए। अगर ये लिस्टिंग होती तो इसका बहुत बड़ा नुकसान सभी मेंबर्स को होता था। कुछ लोगों को तो अपना पैसा लेके निकल गए होते, लेकिन बाकी जो investors हैं, जो कंपनी के ऊपर भरोसा रखें, इस प्रोजेक्ट के ऊपर भरोसा रखें, उनको बहुत भारी नुकसान हो सकता था। Number 2, एनहांसिंग platform security, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा ये है कि सिस्टम की जो security है उसको और एनहांस करने की ये लोग जो है वो प्रयास शुरू कर रहे हैं। We will hire a certification firm to verify all systems and implement measures to limit duplicate accounts. हम एक certification सिस्टम को हायर करने जा रहे हैं और जो duplicate accounts है या मल्टीपल अकाउंट्स हैं उनको रोकने के लिए कदम कंपनी उठा रही है। नंबर तीन, overhauling communication. We are closing all the official chat groups, community groups as can continue as they are and moving communication with the team to provide a forum within the platform. This platform, this forum will have dedicated chat groups for more prominent investors, the general community and the theme groups for ongoing projects. It will become a primary means of communication. अब इससे ये उठता है कि हम मेंबर्स के साथ में Communication कैसे करें, तो जितने भी official चैट्स है वो कंपनी अब क्लोज़ कर रही है। जो community ने डिज़ाइन बनाए हुए जो चैट्स है वो वैसे के वैसे ही रहेंगे और इसके अलावा कंपनी dedicated chat group बनाएंगी खासकर investors के साथ में, और जिसके माध्यम से वो ग्रुप्स के अंदर जो भी प्रोजेक्ट होंगे उसके बारे में चर्चा करती रहेगी और वहाँ पर जो भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं उसके ऊपर update देते रहेंगे। Establishing regular monthly AMS और we are holding monthly, मतलब आस्क मी एनीथिंग जो मंथली सेशन चलता रहेगा हर महीने, वहाँ पर सभी अपडेट्स मिलती रहेगी। Hosting random developers talk, will have unscheduled talks with various development teams members to foster transparency and community engagement. Random developer talks होते रहेंगे जिसके माध्यम से डेवलपर टीम के साथ में हम जो है वो community एंगेजमेंट करते रहेंगे, जिससे ट्रांसपेरेंसी और ओपन रहेगी, क्लियर होती रहेगी। And accelerating ongoing project, जो आखिरी मुद्दा जो है कि कंपनी ने जो कुछ प्रोजेक्ट्स हाथ में लिए हुए हैं, इन पाइपलाइन है, तो उन प्रोजेक्ट्स को हम जितना जल्दी कोशिश करें, हम कंप्लीट करने की कोशिश करें। उसमें से दो प्रोजेक्ट जो है वो नियरिंग कंप्लीशन है, ऑलमोस्ट कंप्लीट होने को आए। एक तो गेम का platform है, गेम का प्रोजेक्ट है ऑनलाइन गेमिंग का, और दूसरा जो है वो शॉपिंग platform है जहाँ से आप अपने टोकन्स को इस्तेमाल कर सकते हैं ख़रीदारी करने के लिए। So we understand some members may be disappointed with these measures, but most of their our investment capital supports them. कुछ लोगों को हम ये समझते हैं कि काफ़ी सारे लोग जो है वो डिसअपॉइंट हुए होंगे और वही लोग डिसअपॉइंट हुए हैं जिन्होंने लिस्टिंग के फेवर में वोट किया था और वो जल्दी जल्दी अपने टोकन्स को बेच के सिस्टम से बाहर निकलना चाहते हैं। हालांकि सिस्टम को केवल अभी एक साल ही हुआ है, एक साल के अंदर बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करने के बाद भी ये सिस्टम अभी भी खड़ा है और ये platform अभी जस्ट लॉन्च होने की कगार पे है। ये जो दो प्रोजेक्ट है आप लॉन्च होने की कगार पे है, तो थोड़ा सा पेशेंस हम आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि आप थोड़ा सा पेशेंस और बनाए रखें। तो अगले दो, एक से दो महीने के अंदर हमको इस सिस्टम के बारे में जो जो प्रोजेक्ट्स हैं लोग लॉन्च करने जा रहे हैं उसके ऊपर पूरा का पूरा अपडेट मिलता रहेगा। सो इतने इसी तरह से वीडियोस के लिए आप बने रहिए और मैं कोशिश करूँगा कि आपको न्यूट्रली जो इस प्रोजेक्ट के बारे में अपडेट देता रहूँ और आप सभी लोग इसको अपनी टीम्स के साथ में शेयर करें ताकि किसी को मिस इन्फॉर्मेशन ना हो, किसी को कोई गलत इन्फॉर्मेशन ना हो। So thank you very much, see you next time.